हेलो फ्रेंड्स, अगर से आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम श्री विश्वेश्वरय्या जी की जीवनी पढ़ने वाले हैं, यानी बायोग्राफी भारत रत्न विश्वेश्वरय्या, जिसके लेखक डॉक्टर बालशौरी रेड्डी हैं। इस चैप्टर में लेखक ने सर विश्वेश्वरय्या जी की जीवनी लिखी है। इस जीवनी में हमें भारत रत्न सर एम विश्वेश्वरय्या के जीवन, व्यक्तित्व, व्यक्तित्व का मीनिंग है कैरेक्टर, पर्सनालिटी, और कार्यकुशलता, कार्यकुशलता का मतलब है वर्क एफिशिएंसी का परिचय मिलता है। महान विश्वेश्वरय्या जी का जन्म मैसूर राज्य, जो आज के समय कर्नाटका राज्य है, मैसूर राज्य के कोलार ज़िले में मुद्देनहल्ली नामक एक छोटे से गांव में पंद्रह सितंबर अठारह सौ इकसठ को हुआ था। भारत रत्न विश्वेश्वरय्या जी का जन्मदिन इंजीनियर्स डे के रूप में सारे देश में मनाया जाता है। इनका पूरा नाम मोक्षगुंडम विश्वेश्वरय्या था। विश्वेश्वरय्या के माता-पिता गरीब थे, पढ़ाने लिखाने की शक्ति उनमें नहीं थी। फिर भी विश्वेश्वरय्या के मन में पढ़, पढ़ने की लगन थी। वे दिल लगाकर पढ़ते थे। जैसे तैसे गांव में प्राइमरी शिक्षा समाप्त कर हाई स्कूल की शिक्षा पाने के लिए बेंगलुरु पहुंचे। बेंगलुरु में खर्चा चलाना मुश्किल होने लगा तो रिश्तेदार के घर में रहकर ट्यूशन लेते। मैट्रिक की परीक्षा में सफल होने के बाद वे बेंगलुरु में ही सेंट्रल कॉलेज में भर्ती हुए। वहीं से विश्वेश्वरय्या ने बी ए की परीक्षा पास की। उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ उन्नीस साल थी। सेंट्रल कॉलेज के अंग्रेज प्रिंसिपल ने विश्वेश्वरय्या जी की योग्यता और गुणों से प्रभावित होकर विश्वेश्वरय्या की सिफारिश में पूना साइंस कॉलेज के प्रिंसिपल को पत्र लिखा, जिस कारण उन्हें इंजीनियरिंग कॉलेज में प्रवेश मिला। बाद में उन्हें छात्रवृत्ति यानी स्कॉलरशिप भी मिली। अब वे निश्चिंत होकर अपना पूरा समय पढ़ाई में लगाने लगे। विश्वेश्वरय्या समय के बड़े पाबंद थे। वे अपना एक भी मिनट व्यर्थ यानी वेस्ट होने ना देते थे। विश्वेश्वरय्या पूरे बम्बई विश्वविद्यालय में इंजीनियरिंग में प्रथम यानी फर्स्ट आए। उन दिनों में बम्बई सरकार का यह नियम था कि विश्वविद्यालय भर में जो भी छात्र प्रथम आता उसे नौकरी दी जाती। इस नियम के अनुसार श्री विश्वेश्वरय्या तेईस साल की उम्र में असिस्टेंट इंजीनियर पद पर नियुक्त हुए, यानी he was appointed to the position of assistant engineer. Bombay सरकार की नौकरी करते समय विश्वेश्वरय्या जी ने शहरों के लिए पानी और नालियों का प्रबंध किया।
वह इस काम में बहुत ही निपुण यानी कुशल, जीनियस, परफेक्ट निकले। सन अठारह सौ बानवे में जब विश्वेश्वरय्या जी इकतीस इयर्स के थे, उन्होंने शक्कर सिटी, जो सिंध रीजन के डेजर्ट एरिया में स्थित है, जो आज के समय पाकिस्तान में है, उस शहर के लिए पानी का प्रबंध किया। विश्वेश्वरय्या जी ने बड़ी सूझबूझ और दक्षता यानी एफिशिएंसी के साथ यह कार्य पूरा किया, जिससे सारे देश में उनका नाम फैल गया। यही कारण उन्नीस सौ चार में वे बम्बई सरकार के प्रतिनिधि यानी रिप्रेजेंटेटिव के हैसियत से शिमला इरिगेशन कॉन्फ्रेंस में उपस्थित हुए। पूना के निकट खड़कवासला नामक एक बांध यानी डैम बनाया गया। इस बांध के लिए ऑटोमेटिक गेटों का डिज़ाइन विश्वेश्वरय्या जी ने बनाया। इस काम की इंजीनियरिंग क्षेत्र में बड़ी प्रशंसा हुई। अमेरिका की मशहूर पनामा नहर के लिए इसी डिज़ाइन की नकल की गई थी। अब विश्वेश्वरय्या जी का नाम विदेशों में भी फैल गया। विश्वेश्वरय्या जी ने जब बम्बई और सिंध में वाटर वर्क्स का प्रबंध करने में बड़ा नाम कमाया तो सन उन्नीस सौ छह में अदन से उन्हें बुलावा आया। वहाँ पर भी उन्होंने शहर के लिए पानी का इंतज़ाम किया और नालियाँ भी बनाई। इस कार्य के साथ उनका बहुत बड़ा नाम हुआ। बड़ी बड़ी योजनाओं के लिए उनकी सलाह लेना ज़रूरी समझा जाने लगा। विश्वेश्वरय्या की खूब पदोन्नति यानी प्रमोशन हुई। विश्वेश्वरय्या की प्रसिद्धि यानी फेम और पदोन्नति को देख कुछ इंजीनियर उनसे जलने लगे। इसके दो कारण थे। एक तो विश्वेश्वरय्या की उम्र उस वक्त सिर्फ सैंतालीस साल थी और दूसरी बात, वे बहुत सारे पुराने और सीनियर इंजीनियरों से वेतन और पद दोनों चीज़ों में उनसे आगे बढ़ गए थे। जब विश्वेश्वरय्या जी ने यह देखा और जाना तो उन्होंने एक दिन अचानक नौकरी से इस्तीफ़ा दे दिया। नियमानुसार उन्हें पेंशन मिल नहीं सकती थी, लेकिन उनकी सेवाओं और योग्यताओं को देखते हुए उन्हें पेंशन दी गई। इसके बाद विश्वेश्वरय्या हैदराबाद राज्य के इंजीनियरिंग सलाहकार नियुक्त हुए। उस समय हैदराबाद राज्य पर निज़ाम नवाब का शासन था। हैदराबाद नवाब के सामने एक मुसीबत आ खड़ी थी। हर वर्ष मूसी नदी में भयंकर बाढ़ आती थी, जिससे बड़ी तबाही मच जाती। पूरे हैदराबाद नगर में पानी घुस आता था, जिससे सारा काम-काज बंद हो जाता था।
विश्वेश्वरय्या जी ने मूसी नदी पर बांध बनवाया यानी डैम। साथ ही हैदराबाद नगर के लिए पानी और नालियों का भी बड़ा अच्छा इंतज़ाम किया। नगर के बीच बाग ए आम बनाकर हैदराबाद को सुंदर भी बनाया। इसके बाद मैसूर के राजा ने विश्वेश्वरय्या को मैसूर आने का निमंत्रण दिया। उस समय मैसूर के राजा कृष्णराज ओडेया थे। विश्वेश्वरय्या भी मैसूर राज्य के निवासी थे। उन्हें भी अपनी मातृभूमि की सेवा करने में आनंद का अनुभव हुआ। वे मैसूर के चीफ इंजीनियर के पद पर नियुक्त हुए। इस पद पर उन्होंने तीन वर्षों तक कार्य किया। विश्वेश्वरय्या के काम से राजा बहुत खुश और प्रसन्न हुए। महाराज ने तीन साल बाद विश्वेश्वरय्या को अपना दीवान नियुक्त किया। इस पद पर वे छः साल तक कार्य करते रहे। इन नौ सालों में विश्वेश्वरय्या ने अपनी योजनाओं पर अमल करके मैसूर राज्य का नक्शा ही बदल डाला। विश्वेश्वरय्या ने दीवान के पद पर कार्य करते समय राज्य के हर विभाग में सुधार किया, नई नई योजनाएं चालू की, राज्य की आमदनी बढ़ाई, बड़े बड़े कारखाने खोले। कारखाने का मतलब है फैक्ट्रीज। नई नहरों के द्वारा डेढ़ लाख एकड़ भूमि की सिंचाई यानी इरिगेशन का इंतजाम किया। मैसूर राज्य के विकास के लिए विश्वेश्वरय्या के तीन प्रमुख कार्य हैं। पहला, कावेरी पर बांध, जो कृष्णराज सागर के नाम से मशहूर है। इस बांध के निर्माण से उद्योगों यानी कंपनीज, इंडस्ट्रीज के लिए बिजली मिली और सिंचाई यानी इरिगेशन के लिए पानी भी मिला। इस बांध को देखने के लिए दूर दूर से लोग आते और इसके बनाने वाले की तारीफ करते ना थकते थे। वृंदावन उद्यान का निर्माण करने के कारण मैसूर जैसे इंद्रपुरी बन गया। भारत के सुंदर उद्यानों में से एक है। शासन व्यवस्था में भी कई सुधार किए गए। पंचायतों की व्यवस्था की। गांव और शहरों में जनता के द्वारा प्रतिनिधि चुने गए, जो वहां के सुधार कार्यों में सरकार को सलाह देने लगे। विश्वेश्वरय्या ने मैसूर राज्य के लिए एक बैंक भी बनाया। मैसूर राज्य में एक अलग विश्वविद्यालय भी खोला। उन दिनों दक्षिण में सिर्फ मद्रास विश्वविद्यालय स्थापित था और पूरे देश में केवल पांच विश्व विश्वविद्यालय काम कर रहे थे। विश्वेश्वरय्या के अथक यानी टायरलेस प्रयत्नों के कारण मैसूर राज्य ने हर दिशा में उन्नति यानी डेवलपमेंट प्रोग्रेस की। इन सारे कामों का प्रभाव पड़ोसी राज्य मद्रास पर पड़ा।
मद्रास राज्य पर अंग्रेज़ों का शासन था। मैसूर राज्य की उन्नति उनसे देखी नहीं गई। उन लोगों ने विश्वेश्वरय्या के विरुद्ध मैसूर राजा के कान भरने शुरू किए।
इसके कारण उन्होंने सन नाइनटीन एटीन में अपने पद से इस्तीफा दे दिया।
दीवान पद से हटने के बाद विश्वेश्वरय्या जी विदेशों में यात्रा करने चल पड़े। जब वे भारत लौटे, सरकार ने उनको अनेक विकास योजनाओं की समिति का सदस्य नियुक्त किया। उन दिनों भारत सरकार दिल्ली राजधानी बना रही थी। इसके निर्माण के लिए देश के प्रमुख इंजीनियरों की एक कमेटी बनाई गई, जो दिल्ली राजधानी कमेटी कहलाई। विश्वेश्वरय्या भी इस कमेटी के एक प्रमुख सदस्य रहे हैं। टाटा कंपनी ने उन्हें अपने इस्पात कारखाने यानी स्टील फैक्ट्री का डायरेक्टर नियुक्त किया। वहां पर उन्होंने बहुत साल काम किया और इस्पात कारखाने के विकास में विश्वेश्वरय्या ने अपनी सारी ताकत लगा दी। देश के अनेक विश्वविद्यालय ने अपने सर्वोच्च उपाधियों उपाधियों का मतलब है डिग्री, टाइटल या अवार्ड देकर उनके प्रति अपना आदर प्रकट किया। उनकी देश के प्रति सेवाओं के लिए स्वतंत्र भारत सरकार ने सन नाइनटीन फिफ्टी फाइव में भारत की सर्वोच्च उपाधि यानी सुप्रीम अवार्ड भारत रत्न से उन्हें सम्मानित किया। उस वक्त विश्वेश्वरय्या जी की उम्र चौरानवे इयर्स की थी। पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ इकसठ को सारे भारत में विश्वेश्वरय्या जी की हंड्रेड बर्थडे मनाया गया। चौदह अप्रैल उन्नीस सौ बासठ को बेंगलुरु में उनकी मृत्यु हो गई। श्री विश्वेश्वरय्या जी एक मेहनती इंसान थे। वे व्यायाम यानी एक्सरसाइज करते थे, अपने समय का सही और अच्छा इस्तेमाल करते थे। उनका विश्वास था कि भारत में आलसियों की संख्या अधिक है, इसलिए हमारा देश अमेरिका, जापान जैसा तरक्की नहीं कर पा रहा है। उनका विश्वास था कि जिस दिन हम अपने आलसीपन को त्याग देंगे, उसी दिन हमारे देश का भी विकास होगा। जिंदगी भर देश और मानव समाज की सेवा सेवा में वे लगे रहे। सेवा भाव को अत्यंत पवित्र आचरण यानी कैरेक्टर मानते थे। वे विनयशील यानी हम्बल, नर्म और साधु स्वभाव के थे। असाधारण प्रतिभा यानी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टैलेंट रखते हुए भी उन्होंने कभी गर्व का अनुभव नहीं किया। वे हमेशा देश के विकास के ही सपने देखते रहे और अपने जीवन काल में उन्होंने कई सपने साकार होते देखे। तो यह था चैप्टर भारत रत्न विश्वेश्वरय्या, जिसमें हमने भारत रत्न श्री विश्वेश्वरय्या जी की जीवनी पढ़ी। हमें उनकी जीवन से, उनकी स्ट्रगल से, सक्सेस से, उनके बिहेवियर और कैरेक्टर से बहुत सारी अच्छी बातें सीखने को मिलती हैं, जो हमें सीखनी चाहिए और प्रैक्टिकली लाइफ में अप्लाई भी करनी चाहिए।